यमुना नदी के अंदर खादर के नगला राई में रेत खनन ठेकेदार बेलगाम हो गए हैं। यहाँ भारी भरकम मशीनों से खनन किया जा रहा है। इतना ही नहीं, एनजीटी की गाइडलाइंस की बेरोक टोक धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। रविवार को नगला राई खनन पट्टे पर कैमरे की नजर में भारी भरकम मशीनों से खनन करने की वीडियो कैद हुई, जिसमें सरकार के आदेश ठेकेदारों ने ताक पर रख दिए हैं। दरअसल मामला कैराना के खादर का है। यहाँ सरकार द्वारा पाँच पाँच वर्ष हेतु यमुना नदी में पट्टे आवंटित किए गए हैं। सरकार ने नियम कायदे शर्तों के आधार पर पट्टे छोड़ रखे हैं, लेकिन रेत ठेकेदार अपनी मनमानी कर नियम कायदे शर्तों को कुचलकर खनन करने में जुटे हुए हैं। बात करें खादर के नगला राई की, जब मीडिया के कैमरे में भारी भरकम मशीनों से खनन करने का मामला कैद हुआ तो रेत ठेकेदारों में हड़कंप मच गया। इतना ही नहीं, यमुना नदी की बहती धारा के बीच से रेत निकाला जा रहा है। इससे यमुना नदी के अस्तित्व पर खतरा मंडरा रहा है। हालाँकि बरसात में तीन माह खदान बंद रहने के बाद फिर से खनन पॉइंट शुरू हो चुका है। तमाम नियम कायदों को ताक पर रखकर भारी भरकम मशीनें यमुना में लगाकर खनन कार्य किया जा रहा है। वहीं प्रतिबंधित पॉकलेन मशीनों से यमुना नदी की बहती जलधारा के बीच से रेत निकाला जा रहा है और जिम्मेदार आँखें मूंद कर बैठे हैं। किसान भी इन ठेकेदारों की हरकत से परेशान हो गए हैं। नियम कायदे ताक पर रखकर खनन कार्य करते हैं। दो तीन पोकलेन मशीनों को पानी में अंदर रेत से निकालने के लिए लगाया जाता है। पहले रेत को पानी से निकालकर किनारे पर डाला जाता है और फिर उसे वाहनों में भर कर ले जाया जाता है। हालाँकि एनजीटी के गाइडलाइंस के अनुसार यमुना नदी की जलधारा से किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं की जा सकती है, न ही पानी के अंदर से रेत निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ सारे कायदे नियम शर्तों को दरकिनार कर खनन करते हैं और प्रशासन कार्यवाही के नाम पर बस जुर्माना लगाकर कार्यवाही सिमट जाते हैं।